सब्सक्राइब करेंगे और उनकी जो क्वेरी जाएंगी उनको भी क्लियर करेंगे अब श्टार्ट करते हैं एक्सराइज 2.5 2.5 में आल्मुस्स सारे जो कुश्चन्स हैं वो डिपेंड ऑन दा आइडेंटिटीज ते डिपेंट आइडेंटिज जो हमने अल्रडी सम्वने में लिखी थी उन सब पर बेज्ड हैं और बेसिकली इन सब का सिंपलेस्ट फॉर्म में कर्वर्ट करना मुट्प्राइज करना हम बता जा रहा है कि हम किस तरह से इनको यूज करेंगे तो सबसे पहले हम मुट्प्राइग करेंगे एज कुश्चन नमबर वन इनके इस एक्स प्लस ए और एक्स प्लस बी की फॉर्म में कोई हमारी पास रिजल्ट है जिसको हमें मुट्प्राइग करना है कुश्चन में कहा गया है यूज प्रोपर और शुटेबल आइडेटिटीज तो फाइंड दा फ्लोइंग प्रोडप्स इस टाइप की रिजल्ट को हम किस तरह से यूज करेंगे कैसे फाइंड करेंगे नौर्मली जनरली लास्ट टाइम हम डिस्कस कर चुके हैं कि यहां पर हम इती पाइड करेंगे तो यह हमारे पास इस फॉर्म में एक रिलेशन मिलता है a और b यदि हमारे पास कोई numerical values हैं तो यहां x square plus a plus b into x plus a b हमारे पास होगा यदि हम first question को देखेंगे तो x plus 4 and x plus 10 का product है उसमें first part है x plus 4 into x plus 10 यह मंट्पाइ करेंगे इसको x square plus 4 plus 10 into x plus 4 into 10 means x square plus 14 x plus 14 इस टाइप से हमारे आंसर आएगा इस टाइप के questions को हम करने के लिए different identities हम use करते हैं same यदि कोहीं पर यह sign दोनों यह positive हैं हो सकता है दोनों sign negative हो सकता है इसमें first term में negative हो second में positive हो second में negative हो first में positive हो तो हम terms के according values के according उसमें sign change कर देंगे एक same और question लेता है इस टाइप में जिसमें हम दूसरी identity यूज कर देता है as third part ले ले और third part में indicate किया गया है कि यह fourth लेता है fourth part लेता है as y square plus 3 upon 2 into y square minus 3 upon 2 यहां पर हमारे पास जो identity लगेगी वो होगी a plus b into a minus b equal to a square minus b square यहां हमारे पास होगा y square of holy square minus 3 upon 2 of holy square जिसको आप लिखोगे y की power 4 minus 9 by 4 इस टाइप से इसको explaining कर सकता है next जो question है उसमें हमें कहा गया है evaluate of the following product without multiplying directly कुछ numbers हैं जिनको हमें dark multiply नहीं करना as question number 2 question number 2 में हमें एक value given है कहा है 103 को 107 से multiply करना है 103 को 107 से multiply करेंगे but without actual multiply तो we can write of this numbers 100 plus 3 and 100 plus 7 हम 103 इंटो 107 को यदि करते हैं तो इसका एक राइट अप्रोसिस हम यूज करेंगे as same identity as this same in case यदि हम x को 100 कंसिडर कर लें a को 3 कंसिडर कर लें यह 100 है और यह पर 7 भी है तो यह हम apply करेंगे 100 of square plus 3 plus 7 into x plus 3 into 7 means 100 of square is 10,000 और 3 plus 7 10 into x x means 100 तो यह हम x को लिखेंगे 100 तो 100 into 10 thousand plus or 7 into 3 21 इन सब को add कर दें तो हमारी पास unit by say 1 say 2 0 1 1 यह answer जाएगे इन केस यदि हम इसको दूसरे process से करते हम column method से 303 103 and 107 को तो column method से हमें करना होता और इस तरह से कर लेंगे same यदि दूसरे questions हम लें जिसमें कुछ number दोनों negative हो सकते हैं एक में positive हो सकता है एक में negative हो सकता है as यदि values लें तो हम उससे कर सकते हैं second questions यदि हम लेते हैं तो 95 और 96 question number second का second part है 95 इंटू 96 कोरी मलपाई करें तो हम इसको 100-5 लिखते हैं and 100-4 और same यह property हम लगा दें but sign change हो जाएंगे हमारी पास यहां as 100 of square दोनों terms negative है यह और भी दोनों negative है तो दोनों में minus को मले लेंगे और यहां लिकेंगे 4 plus 5 यह 5 plus 4 into 100 यह minus a और minus b दोनों minus में हैं तो a into b दोनों को प्रोट करेंगे तो 4 into 5 20 होगा और यह result plus में आएगा यहां यह 10,000 होगा इन दोनों को add करेंगे और 100 से मत्पर करेंगे तो यह 900 हो जाएगा plus 20 होगा अब next step में होगा this plus 20 but 900 को minus करना है यह 10,000 में इसे 900 को minus भी करना है तो एक तो 20 तो आएगा ही आएगा हमारे पास यहां इदि हम इसमें 10 यहां से बोरो करते हैं तो यह 10 minus 9 1 आएगा और यह 9 आजाएगा तो यह answer होगा next एक और पार्ट यदि हम लेते हैं इस ही type का तो यह question हमारे पास हम ले करते हैं 104 and 96 104 into 96 we can write of this 100 plus 4 और 100 minus 4 as property a plus b into a minus b हमारे पास जो properties है वो इस type में है इसमें एक terms हमारे पास दोनों में plus हो रहा है प्लस b और यह a minus b की form हो रही है तो अभी काड़ेट ही हमने तू अभी यूज की थी देन a square minus b square property लगाए तो यह 100 of square minus 4 of square 100 of square is 10,000 minus 16 तो यह हम यहां से minus करेंगे तो यहां हमारे पास क्या होगा 16 minus करेंगे out of borrow करेंगे तो यहां क्या है 4 यह 9, 9 minus 4, 8 यह 9 और 9 तो यह 9 और 9 तो यह appropriate identities अब किसी भी question को यदि हम identities यूज करते हैं अब identities हमारे पास क्या है वो a plus b ka whole square है a minus b ka whole square है या a plus b और a minus b हैं उस type की जितनी properties हैं हम उनको directly use कर सकते हैं choose करेंगे कि यह क्यों कौन सी properties हैं और किन कौम करेंगे यदि हम question number 3 का एक part लेते हैं तो उसको देखते हैं उस question में हमें क्या करना है question number 3 9 x square 9 x square plus 6 x y plus y square हो में यावाद हमारी पास कुछ identity थी a square plus 2ab plus b square equal to a plus b of whole square यहां हम compare करें क्या यह कुछ इस form में हमें develop करना पड़ेगा rearrange करना पड़ेगा तो we can write of this 9 is 3 x of whole square यह y of whole square बट क्या यह 2ab की terms है चेक करेंगे 2 6 है आपके पास तो 2 into 3 करेंगे और into y करेंगे तो यह a square plus 2ab plus b square की फोंब हो गई then 3 x plus y of whole square यह इस type में हमारे पास identity यूज हो गई तो इस तरह से हम सारे questions को try कर सकते हैं next question को हम देखेंगे question number 4 में हमारे पास 3 terms का square है then एक identity है हमारे पास question number 4 को करने के लिए हम use करेंगे हमारे पास terms दी गई है question है question लेते हैं then उसके साथ हम use करेंगे question हम लेते हैं बी फॉस्ट पार्ट x plus 2y plus 4z of whole square हमारे पास एक फॉर्मुला होता है a plus b plus c of whole square equal to a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ac c यहाम कंसिटर करें के वाट इस a x b is 2y and c is 4z and explain by this identity then we can write x of whole square 2y of whole square and 4z of whole square plus 2 into x into 2y plus 2 into 2y into 4z plus 2 into x into 4z. now you simplest can simplest form as x square 4y square 16z square plus 4xy plus 16yz plus 8xz in case हमारे पास यह terms सारी positive है all terms are positive यहां भी हमारे पास इस identity में सारी positive terms है but sometimes यह कोई भी terms negative हो सकती है तो जो terms हमारे पास negative है उसी के साथ में हमारे पास यहां पर sign change होंगे यहां क्योंकि किसी भी negative number का square rhythm करेंगे तो वह positive होता है तो यह square वाली terms तीनों always positive आएंगी और यहां according to this information sign change होंगे in case यदि हमारे पास suppose करो c negative है तो इसके लिए हमारे पास c की terms जो right side में आएंगी जहां c होगा वो दोनों terms negative हो जाएंगे in case यदि b negative होगा b के साथ minus sign है तो b की terms जहां आएंगी वो दोनों terms negative होंगे और in case यदि a negative हुआ तो जहां पर a use हो रहा है वो दोनों terms negative होंगे यह तब है जब single terms negative हो और in case यदि two terms negative हो जाएं as b और c दोनों negative हो जाएं तो यह तीनों तरम सो positive आएंगी आएंगी बट यदि B और C दोनों negative हो जाती है तो यदि B और C एक साथ दोनों product होंगे तो वो दोनों positive हो जाएंगे और यदि B A के साथ है तो negative B C के साथ है तो positive C A के साथ है तो positive As यदि A और B में B पूर negative था तो यहां negative आएगा B and C दोनों negative थे तो यहां positive आएगा और A और C में C negative था तो यह negative आएगा इस तरह से identities को हम use कर लेंगे और rearrange करके इन सब को simplify कर देंगे इसका reverse question है उसको हम एक लेते हैं इसी के base पर हम उसको choose करेंगे question number 5 है और उसका first part हम लें तो उसमें कहागा है it is a 4x square plus 9y square plus 16z square plus 12xy minus 24yz and minus 16xz हम यहां cross check करना है कि which terms are negatives तो यहां हम देख रहे हैं कि यह यह terms positive है यह भी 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 terms positive है बट यह दोनों terms negative है बट इन दोनों terms में negative है तो कौन सिया variable है जो दोनों terms में है वो हम select करेंगे तो यहां दोनों terms में z is a common variable so z is negative terms तो we can change of this terms is 2x of whole square 3y of whole square means 4z of whole square फिर यहां से हमारे पास जो भी given है उसमें हमने डिसाइड किया कि कौन सी terms हमारे पास negative है तो उसी को हम यहां negative ले लेंगे मिल्स यह जो terms है हमारे पास यह negative है therefore 2x plus 3y minus 4z of whole square as is answer इस terms को हम इस तरह से सिंफाई कर सकते हैं आगे के कुछ questions जिसमें cubic identities हमें लगानी हैं उन पर पोस्ते हैं जो आगे कई questions हम इसमें से use करेंगे question number six लेखते हैं question number six में हम देखेंगे कि हमारे पास जो six question के को करने के लिए हमें identity चाहिए वो क्या है तो first of all हम देखते हैं कि what is a question question six question का जो first part है वो two x plus one है question number six then first part इसको करने के लिए हमें a plus b of cube a cube plus three a square b plus three a b square plus b of q this term is eight a square b of cube a cube again we can write of two x of cube plus three into two x of square into one plus three into two x into one of square and plus one of cube now we can write of this term is 8x cube plus square of 2 is 4 4 into 3 12 into 1 as a 12x square now is product of 3 into 2 6x and plus 1 the answer of this इस type से हम इन question को action कर सकते हैं यदि कहीं negative identity होगी हम negative को use करेंगे positive है तो positive को use करेंगे same यदि negative है तो negative एक तर्म से ले सकते हैं as 2a-3b second part से 2a-3b of q identity हमारे पास है a-b of all q aq-3a2b plus 3ab2 minus a square minus b of q मैं आंपर यदि करेंगे 2a of q minus 3 2a square into 3B plus 3a 2a into 3b of square and plus 3b of q third part Now, can write as 8a square cube minus 3 into 3. इंको करदे, 9 and 2 of square 4a square b plus 3 to 6a into 9b square plus 27 of b cube. Rearrange करेंगे as 8a cube minus 36a square b plus 54a b square plus 27b cube. इस टाप के एक कोश्चन हो जाएंगे, बट एक और दिफेरेंट कोश्चन हम लेंगे, जिसमें हमें क्योबिक अइडेंटिरी को यूज़ करना है. As, question number 7 में, first part है, cube of 99. Question number 7, cube of 99 means, 100 minus 1 of cube. Same identity हमें यूज़ करनी है, means, अब इसको यूज़ करेंगे तो 100 of cube minus 3 into 100 of square into 1 plus 3 into 100 into 1 of square and minus 1 of cube. Now, simplify as cube of 100 is 6 zeros जाएंगे, cube of 100 में 6 0 जाएंगे, then next term is 3 into 10,000 करेंगे, plus 300 minus 1. आपके पास 2 terms positive हैं और 2 negative हैं, as, Inquiry हम मत्वाएं करेंगे, तो 30,000 और यह हो जाएगा, 30,000, 1. अब difference करेंगे यहाँ पर हम, तो 10 minus 1, 9, यह 9, यहाँ पर आप 2, then 0, और यह 6, 9. इस टैप से आप इनको cubic identities को यूज़ करके solve कर सकते हो. next continue करते हैं तो question number 8 में, reverse identity यूज़ होंगी, reverse identities यूज़ होने का मलब है, कि A plus B का whole cube और A minus B का whole cube हम यूज़ करेंगे. अब यदि हम इसको थोड़ा सा एज़िट लिखे रहने देते हैं, तो हम यूज़ कर सकते हैं, question number 8 के लिए, question number 8 में हमें कहा है, के factors of the flowing identities using of IELTS. question number 8, first part, number 8 A cube plus B cube plus 12 A square B plus 6 A B square. हमें यह चेक करना हैं कि यह cubic terms हमारे पास, cubic polynomials हैं, जिसमें हमें चेक करना हैं कि हमारे पास कौन सी terms यह लग सकती हैं, सभी terms positive sign के साथ हैं, और हमारे पास जो उपर identity हैं, वह भी सब positive terms के साथ हैं, positive sign हैं, तो यह चेक करो के cubic terms कौन सी हैं, अब cubic terms में हमारे पास सबसे पहले आता है 2 A of cube होता है, already B cube already given है, B cube है, तो हमारे पास A cube और B cube की terms तो ही आ गई, बट क्या यह terms हमारे पास इस form में हैं, as यदि हम इसको कहें 3, तो 3 के साथ में चाहना चाहिए 2 A का square भी होगा, तो 2 A of square into B की form होना चाहिए, तो चेक करेंगे कि 2 of square, 4, 4 into 3, 12, 6 है, तो 6 में क्या आएगा, 3 होगा ही होगा, यहाँ पर into 2 A होगा, और into B of square होगा, तो इसी form में है, yes, तो हम कह सकता हैं कि we can write of 2 A plus B of whole cube, और हम इसको लिख सकता है, 2 A plus B into 2 A plus B and also 2 A plus B, हम इसको 3 factors के form में भी लिख सकता है, तो हमें यहाँ पर positive terms में लिगी, होग सकता है, कुछ terms negative होगी, उसी के बेस पर हम इन question को check कर लेंगे, कौन सी property यहाँ लगनी है, suitable property क्या है, जिसको हम solve करेंगे, next question है, question number 9, और उसमें हमारे पास verify करना है, कि क्यों भी काइडिटी है, वो कैसे उनको verify करेंगे, question number 9 में, क्या है, verify to x cube plus y cube, यह verify करने के लिए का गया है, तो verify हम कैसे करेंगे, यह ज्यान अखना है, normally, small part से large part लाना थोड़ा मुस्किल होता है, तो हम क्या करेंगे, रड़े part को लेंगे, और उसको simplify करेंगे, open कर देंगे, bracket और देखेंगे कि हमारे पास terms क्या मलती है, तो now taking to right hand side, right hand side is x plus y, x square minus x y plus y square, then you multiply x all these factors, तो x square x y y square, then multiply y to this complete point numbers, x square x y plus y square, now open the bracket, x cube minus x square y, x ko x y से multiply करेंगे, minus x square y, then multiply करेंगे, it is the plus x y square, now y into x square, x square y, minus x y square, and plus y cube, but you have some like terms, x y square, positive or negative, x square y, positive or negative, so you have this x cube, plus y cube, this is left hand side of question, therefore, left hand side, also right hand side, ये हमारे पास, verify होगे, proof होगया, कि हमने right sadly, और left को proof कर दिया, as same second part of this question, कर सकते हो, next question number, 10 का एक पार्ट, समले देते हैं, question number 10, means, एक पार्ट है, हमारे पास दिया गया है, कि, first part of question number 10, 27 a of cube, 125 of b cube, 27 a of cube, और x कह सकते हैं, a कह सकते हैं, कोई फ़क ने परता है, x, y, z, b, रिख ले, कोई फ़क ने परता है, as it same है, 27 x y cube, plus 125 z cube, we can write, 27 a cube, plus 125 b cube, means, we can write, of 3 a of cube, plus 5 b of whole cube, हमारे पास एक identity है, a cube, plus b cube के लिए, जो अभी हमने, use की, proof किया, question number 9 में, उसको लिखेंगे, a plus b, into a square, minus a b, plus b square, question number 9 में, हमने यह identity, verify की, proof की, उसी को यहां, use करने के लिखा गया, now, we can write of this, 3 a plus 5 b, in first packet, and then second packet is, 3 a of square, minus 3 a into 5 b, and plus 5 b of whole square, now, again, write 3 a plus 5 b, as 9 a square, minus 15 a b, and plus 25 b of square, इस step के questions को, हम कर सकते हैं, इन के सिए, minus में हो, minus identity हो, तो minus का identity लगा देंगे, plus है, तो plus की लगा देंगे, next question, हम देखें, तो question number 11, में डाक लिए एक property, फॉर्मला जो है, वो लगाया हुए है, उसको, सर्च करके लगाएंगे, बट, अब हम question number 12 करते हैं, जो काफी important है, और exam में आता है, इसको समझाना जरूरी है, उसनिका है, verify that this, हमें वेरिफाई करना है, question number 12, यह एक question है, जिसको हमें verify करना है, में इस left hand side लें या right hand side लें, इसको हमें प्रूब करके दिखाना है, now taking to right hand side, is half, as it is in कौहम लिखेंगे, but open to A minus B of all square, means we can write of x square plus y square minus 2xy, similarly y minus z y square plus z square minus 2y z and plus z square plus x square minus 2x z. we can write as first product as it and second x square have two place y square two place z square also two place, then we can write of 2x square 2y square 2z square minus 2xy 2y z minus 2z x. now taking two common of this complete bracket, so you can write 2 upon 2, x plus y plus z and x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx. is a perfect identity of to the chapter or left hand side of this question. then we can write is x cube plus y cube plus y cube plus z cube minus 3xy z is a left hand side, hence root of this question verified also. but in case, in case 13 question में, खाय गया है कि if x plus y plus z equal to 0, then verify of this, अब इस identity के लिए, यदि हमारे पास ये इतम 0 हो जाती हैं, next question के लिए, हिंड मैं दे रहा हूं, उसको आप try करेंगे, कि ये 0 हो जाए, तो ये right hand side also 0 complete हो जाएगी, तो आपके पास ये इतम सोचेगी, और इसमें भी जब right side 0 होगी, तो इस 3xyz को right side में shift कर देंगे, तो हमारे पास जाएगा, xq plus yq plus z equal to 3xyz, तो almost ये exercise complete, और इसकी कुछ questions आप try कर सकते हैं, almost question is done, फिर भी यदि कोई question या doubt तुमारे पास होता है, तो आप उसको comments box में मुझे डालें और उसका solution आपको हम provide कर देंगे,